टीवी शो अनुपमा में समर का रोल प्ले कर चुके एक्टर Paras कलनावत ने जुलाई 2022 में यह शो छोड़ दिया था। Paras के यह शो छोड़ने की वजह थी मेकर्स के साथ मतभेद। अब तकरीबन 10 महीने बाद Paras कलनावत ने इस धारावाहिक को लेकर चौंकाने वाली बात कही है। हाल ही में Paras कलनावत ने इंस्टाग्राम पर अपने फैंस के साथ एक आस्क मी एनीथिंग सेशन रखा, जिसमें उन्होंने अपने फैंस के तमाम सवालों के जवाब दिए। इस सेशन में उनके एक फैन ने उनसे पूछ लिया कि उन्होंने अनुपमा शो क्यों छोड़ा। Paras कलनावत ने इस सवाल का जो जवाब दिया उसे हर कोई अपने हिसाब से मतलब निकाल रहा है। Paras कलनावत ने कहा कि बाकी कास्ट भी यह शो छोड़ देगी अगर उन्हें कोई बेहतर अपॉर्चुनिटी मिल जाए। तो क्या इसका मतलब ये निकाला जाए कि सेट पर माहौल इतना टॉक्सिक हो चुका है कि बेहतर मौका मिलने पर हर शख्स यह शो छोड़ने का फैसला ले सकता है। Paras ने कहा, मुझे शो छोड़ना पड़ा ताकि मैं ज़िंदगी में किसी बेहतर जगह पर पहुंच सकूं। साथ ही उन्होंने यह भी कहा कि वह हमेशा मेकर्स के शुक्रगुजार रहेंगे कि उन्होंने उन्हें इतना शानदार शो का ऑफर दिया। उन्होंने लिखा, यारों कहीं पहुंचने के लिए कहीं से निकलना ज़रूरी होता है और मुझे लगता है कि अब मैं एक बेहतर और शांत जगह पर हूँ। ईमानदारी से कहूँ तो शो की 80% कास्ट बेहतर मौका मिलने पर शो छोड़ देगी। रिस्क लेने की और सही के लिए लड़ने की ताकत हर किसी में नहीं होगी। बातों बातों में Paras कलनावत ने बहुत कुछ ऐसा कह दिया जिससे अंदाज़ा लगाया जा सकता है कि उन्होंने किन परिस्थितियों में यह शो छोड़ा होगा। बता दें कि ऐसी खबर उड़ी थी कि Paras के रियलिटी टीवी शो झलक दिखला जा साइन करने की खबरें उड़ने के बाद मेकर्स ने उन्हें शो से निकाल दिया। Paras ने एक इंटरव्यू में कहा था कि वह शुक्रगुजार है राजन शाही का, लेकिन पिछले काफ़ी समय से उनके पास शो में कुछ खास करने के लिए नहीं था। Paras कलनावत के इस खुलासे पर आपका क्या कहना है कमेंट कर हमें जरूर बताएं। टीवी दुनिया के लेटेस्ट अपडेट के लिए देखते रहिए ABV INDIA NEWS।